हेलो फ्रेंड्स मैं हूं इंद्र जी तुर आप रोगो का मेरे इस चनल में बहुत बहुत स्वागत है आज हम इस शोडियों में स्सी पेस्टेम की एक्जामिनेशन डेट के बारे में बात करेंगे दोजार बाइस में दोजार पेस्ट पर यहां वेकेंशनी कैली गेटी और इसका ओनलाइन फॉर्म फिलब बारा मई दोजार बाइस से तेरा जून दोजार बाइस तक फिल हुआ था इस उडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपकी जो एक्जाम कब होने वाली है तो वीडियो पायंता तक बने रहेगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक किजिएगा शेर किजिएगा और सब्सक्राइब कि डेट सो हो रही है क्रेक्शन की डेट रही है उसकी बाद आप लाउस्ट में देखेंगे लेट ओप कंप्विटर बैस इक्साबिनेशन जो आपका एक्जाम है अगस्त के महिने में होने वाले अगस्त देवार बाईस्त से आपका जो एकजाम ही वो शूरू हो जाएगा आगस्ति से सितंबर हो सकता हैं और आपका जो एक्जाम हैं वो कम से कम 15 से 20 दिनों तक आपका विग्जाम चलने वाला है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज्यादा फौंफील का नीज तो एकस्ति के महिने से आपका एक्जाम है वो शुरू हो जाएगा लगबग सितंबर तक हटुमबर तक आपका जो एकजाम है और चल सकता है अब मैं एक महतवपुन नोटिस की और ले चलता हूं एक्सप्रेंश कंडिडेट के लिए यहां पर एक होती महतवपुन नोटिस है आगर आपने भी इस वेकेंश में फॉर्म फिलब किया है तो फ्रेंश यह नोटिस जरूर देखे महतवपुन सुचना है कि पेच नंबर आपको मैं 11 पर ले चलता हूं और आप देख सकते हैं यहां पर आपको इस प्रेश्ट हो जाएगा इस किजीएगा आपके पास Experience फील पी 1 जनवरी 2022 से 13 जुलाई 2022 तक का जो आपके पास इक्स्प्रेश्ट यानि आ नभौव प्रमायन पत्र होना पर आ पीे इसके बीच में आपका जो नुबर प्रमायन पत्र है यहां टक का आपका जो इक्स्प्रेश्ट तेविकेट होना अतिया नहीं वारी है उसके बाद मैं आपको फॉम फिलप वाले notification के ओर चलता हूँ अब आपने जो फॉम फिलप किया था उस page पर आपको मैं लेकर आया हूँ यहाँ पर आप देखेंगे एक notice हो रहा है यह notice का मतलब red light में हो रहा है इसका मतलब क्या होता है compulsory okay red light में जो notice होता है उसका मतलब होता है compulsory मतलब यह चीज होना अनेवार है the candidate will be required to submit expense certificate as filled above no other certificate candidate will be internet at the time security of the application document verification okay आप cbt exam तो आप दे सकते हो computer based test जो आपका exam है वो तो आप दे सकते हो लेकिन इसके बाद जो documents verification होगा उस समय आपके पास जो experience certificate है वो होना आनेवार है उस समय आपके पास experience certificate नहीं होगा तो आपको बाहर कर दिया जाएगा मेरे लिष्टे से वहां से निकाल दिया जाएगा इसलिए आपके पास experience certificate होना अनेवार है अगर आपके पास experience certificate नहीं है तो आप बाहर हो जाओगे exam में कि यहां पर compulsory दे रगा है अगर आपने भी form fill up किया है और आपके पास भी notification हो हुआ हो ओके form fill up करते समय आपके पास यहां red light 100 होती हो तो समझे कि यहां पर आपको notification के माध्यम से आपको जो experience certificate है और लगने वाला है तो compulsory है experience certificate है अब मैं आइटे केंडिडेट के बारे में बता देना जाओगे जिन्होंने apprenticeship कर रखिए उन्होंने भी form fill up किया है अगर उनके पास experience certificate नहीं है तो वहां candidate भी बाहर हो जाएंगे तो apprenticeship certificate के अलावा अगर आपके पास experience certificate हो यह तभी वहां magic list में आएंगे वरना आप बाहर हो जाओगे तो अगर आपके पास experience certificate नहीं है तो एक्जाम ना ही दे तो बहतर होगा क्योंकि आपका पेशा best होने वाला है तो friends यहाँ पर आप समझ सकते हो कि red light का मतलब क्या होटा है compulsory नहीं अन्यवाद है तो यहाँ चीज अन्यवार है दे रखिए और आप लोगों के पास experience certificate होना अन्यवाद है तो मैं अपना वीडियो यहीं पर समाप्त करता हूं कुछ भी डाउट हो तो आप comment box में comment कर सकते वीडियो को लाइक किजिएगा शेर किजिएगा और subscribe